पर्मेश्व प्रेम गाल का परमेश्वर था है और आने वाला है और रहेगा परमेश्वर की क्रिपा क्या हम मसीजियों पही है नहीं परन परमेश्वर का प्रकास आने जातियों पर भी समानता से होता है क्या हिंदो , क्या मुस्लिम , सिख , क्या ही सिर्फ , क्या यहूदी , या विभिन धर्म के लोग , क्या उन्पे पर्मेश्वह का नुग्रा नहीं है, एक टिपादुरष्टी नहीं है? नहीं , बिलकुल है वरन alnio — किसी से कम नहीं है , वरण सबसे बढ़कर है, इसे से घड़कर नहीं है, क्योंकि सब परमेशों की संताने से परमेशों उद्रा बनाए गए हैं, आज परमेशों के इसी महान प्रिपद्रिश्टी की चर्चा हम लोग करेंगे, एक ऐसे सक्स के जीवन को चर्चा में देखते हुए, इनको हम लोग जानते हैं आज अपने देश के प्रधनमंद्री की रूप में, जी हाँ, आप लोग सई सोच रहे हैं, नरेंदर, दामोरदरदास, मोधी, बिल्कुल, ये सक्स, एक साधारन परिवार से होके, अती साधारन परिवार से होके, आज इस मुकानकत पहुँचा है, वरमेशों के द्वारा ऐसे आशीश मनुष्य के विशाल चरित्र को हम लोग पीरोने की कुशिश करेंगे शब्दों में, परमेशों के अगवाई में, और आशा करेंगे कि जैसे हम लोग रूप के अगवाई में, उनके जीवन से सीख के आगे बढ़े हैं, और हर एक के जीवन के संखर अगे बढ़ सकते हैं, आशा करते कि आप लोग भी आगे बढ़ेंगे, तो नरेंदर दामदर तास मोदी का जनम, 1950 में 17 सिप्टेंबर को हुआ था एक गरीब परिवार में, उनके पिताजी के एक दुकान थी, वो चाई के स्टार लगाते थे, रेल्वेस्टिशन में, और उनके छे संताने थी, जिन में नरेंदर, बालक नरेंदर जो समय थे, वो तीसरे नममर में थी और उनके पिताजी का पुरा नाम, दामदर्दास मोदी था और उनकी माताजी का नाम, हिरावैन मोदी थे नरिंदर्भ मोधी, कम उमर से ही, आध्यात्मी गुरूची, देश विकास, समाज विकास, समाज सुधार, समाजिक मूलियों के प्रती सचेत थे पढ़ाई लिखाई में, जब वो स्कूल में थे, उनके सिख्षकोंग ने, उनके सहपाठीयोंग ने, उन्हें कहा, पढ़ाई में आप एवरेज है, लेकिन थेटर्स में, जहां वो कैरेक्टर प्ले करते थे, लार्जदनल लाइफ, जीवन से भी बढ़कर, जीवनी से भी ब करने में, वर्तालाब करने में, उनको महारत थी, और उनकी इस प्रतिभा को, उस समय के सिख्षिखाओं ने, उनके स्कूल के छातल छात्राओं ने पहचान लिया था, परन्तु, परमेश्वर ने तो, उनके लिए कुछ और ही लक्ष्वर रखा था, क्योंकि परमेश्वर क अगे चलकर वाटनगर वाटनगर वे स्टॉल लगाया करते थे वाटनगर उनका जनम भी हुआ था जो आज गुजञात में है वो एरिया उस जमाने में पुरानी बंबई में पढ़ता था आगे चलके बहुती कम उमर में उनके माता पिता ने उनकी शादी अरेंज मैरेज यशोदा बेंग नाम की एक इस्त्री से करादी सी परंतु उनका लक्ष ग्रिहस्ट परिभारिक जीवन नावा उनके आगे के रिती दिवाजन को बीच में ही छोड़कर वो घर से भाज निकले और दो साल प्रिस्पेंगौल, अलकत्ता, आसाम तमाम जगा वो जा रहे थे, कभी स्वामी विवेकानन्द के आश्रम, तो कभी किसी और मठ में, लेकिन कुछ-कुछ समय हर जगा वो बिता के वापस दो सर्बार वो अपने घर को आए, क्योंकि उनकी जो एडुकेशन थी, जो मिनिम्म क्वालिफिकेशन होता था, रहने के लिए उनके पास नहींगा, और जब एघर लोटे है, 1969 के असपास, उसके बाद, कुछ समय के बाद, वो अपने अंकल के यहां चले गए, मेहमद अबाद, और वहाँ पर उनोंने उनके साथ काम किया, लेकिन उनकी रीची देश सेवा में थी, समाच सेवा में थी, आगे चल के उनोंने, जब वो बालक थे, वाल, स्वयम सेवक भी वो रह चुके थे, लक्षमन राओ, इनामदार, जिनसे वो परिचित थे, उनके द्वारा उनोंने, आरसेस की सद्यसता को पाई, और उसकी सिच्छाओं में आगे बढ़े, और वो उसके प्रचारक भी बनें, उसको स प्रेम उनका आदर सब के लिए समान था, और परमेशन की पाद इस्टियों पर थे, आगे जाके 1975 में जब इमर्जन्सी लगा था भारत में, इंदरा गांदी जी के सरकार के समय, तब गोए सरधार्व के वेश में घूम रहे थे, तब भी वो समाज इनी प्रचार कर रहे थ जलके वो बीजेपी में आते हैं, उन्नी सवस्ती के बाद उनकी इंट्री होती है बीजेपी में, और पीस भी सधी आने आने तक, बीस सालों के अंदर वो खारेकरता से लेकर एक छोटे कारेकरता से उटकर यहां तक तरफी करते हैं, जनरल सेक्रेटरी बना दिया दी जाते और जो जन्ता के बीच तालमेल जो नहीं था क्योंकि वहाँ एक भुकम पाया हुआ था भुच में और उस विपत्ती को सही से सरकार हैंडल लेकर पाई थी तो आनन पानन में भाद में नरेंदर मोदी जी न बीजेपी को लीड किया और उन्होंग ने महा सरकार बनाई और जार बार वो वहां के मुखिमंद्री भी रहे तो हुजार एक से चौदा तक हम लोग जानते हैं और उन्होंग ने बिजली, सास्थिय, नदियों को जोड़ना महिला सुरक्षा, सिक्षा, हुकमरी से चुकारा, हर एक चीजों पर काम किया और आज गुजराद को कहां से कहां पहुचा दिया। 2013 में उनकी लोग पृत्या अतनी बढ़ी हुई थी कि बिजेपी ने जो 2009 का चुनाओ आडवाने जी के नेतिने में लड़ी थी उन्होंग ने मोधी जी को अपना इमिलवार घुशित किया और प्रचंड बहुमत के साथ 2014 में उनके सरकार बनी और अडल बिहारी बाजपाई के बाद वो भाजपा के दूसर प्रधान मंतरी बने जिनोंग ने पांस साल का कारेकाल पूरा किया और भाजपा के पहले ऐसे मुख्यमत्री बने जिनोंग ने लगातार दो बार पूर्ण बहुमत की सरकार बनाई और पहली जितनी सीटे पाई उससे भी अधिक सीटे दोसरे बार विधान वा नहीं परन्तु लोग समझतराओं पाई उन्होंने जितना प्रेम विधान सभा आपने छेतर में नहीं पाया गुजरात में उससे ज्यादा प्रेम उन्होंने लोग सभा छेतर में पाया इसको हम लोग देखते हैं और उनके सरकार में रहते हुए भाजपा ने कई विधान सभा छेतरों में कई राज्यों में सरकार बनाई है और आज हम लोग देखते हैं कि भारत की सबसे पुरानी पार्टी इंडियन नैशनल कॉंग्रेस अखेल भारतिय कॉंग्रेस कि इसमों काम पर खड़ी है कि एक विपक्ष क्यालाने के लाइग भी नहीं हो यहां हम लोग देखते हैं पर मेंटर का संदेश यदि हम ल द्याग करेंगे मलीधान करेंगे परमेश्र के देखने का सबस् mãले करेंगे कि फुल damn शिख्षा नहीं है है परतु उत्तम्षा कर्या सरा करेंगे पर से लिए अर आज ऑब हेरेनदर दामphonदर अब मोईभिञे कैसा हूट जो शाहिएगी ग्लोट दुकान में घ्थ प अपने पिता के साथ, अपने भाई के साथ, उनका जीवन, घरीबी में गुजर बसर हो रहा है लेकिने कोई भी शिकायत ना थी, आज वो देश के पिये में, और हमारे मान ये प्रधान मंत्री, श्री नरेदर मोदी ने, प्रधान जीती में आने के पहले, अपनी अधुरी सिक अच्चा को भी पूरा किया, उन्हें सुच ऑठार में जीवन, सइन्स में बैशलर के दिग्री लिए, और उन्हें स्कूल Allantronics में बैशलर के दिग्री लिए, आज नए भारत एक न्यूंढ जीवन से विजन लेकर, मिजण लेकर, इस्कूल औपेंज के लगशन transformation, reformation और एक नया भारत का सपना दिये वे नारा लिये वे वो देश को आगे ले जा रहे हैं और हम लोग आशा करते हैं कि परमेश्वर ने आज ऐसे मनुश्य को ऐसे सक्ष को जो शोशित में था घरीबी में था परिवारी गूप से वो अधर बैकवर्ट क्लास में आते थे आज इस मुकाम तर पहुंचाया कि आज देश दुनिया में उनका मान सम्मान रहे और पूरे भारत को उनके चाहने वाले हैं और आज वो एक भारत को जो उनका सपना था विश्व गुरू के रूप में प्रेजेंट कर रहे हैं आज दुनिया भारत के तरफ देख रही है एकनॉमी में साइंस में टेकनोलोजी में विज्डम में हेलिंग में मेडिकल में हर एक चीज़ में आज भारत के पास सिर्फ आज भारत के पास माटेरियल ही नहीं मैन पावर भी है लेवर ही नहीं पहले भारत के लोग मजदूर की रुप में जाने जाते हैं आज भारत के पास स्पोर्स है लेवर नहीं लेवर फोर्स है मैन फोर्स है तो आईए हम लोग अपने प्रधा मंत्री एस जीवन से जो अच कुछी सिक्षा जामें मिलती है संघर्ष की द्याग की बलिदान की और कभी हिम्मत ना हारने की कभी कोई भी काम को छोटा ना समझने की अपने और अपने परिवार से बढ़कर समाज को देश को राष्ट को दुनिया को कुछ कर गुजरने की चाहत रीश्वर को पा लेने की चाहत उनकी सिख्षा को और उनको बताने की चाहत में जैसा वो आगे बढ़ें वैसा हम लोग भी आगे बढ़ें और हर एक सुनने वाला जैस छोटी सी जीवनी के त्वारा उनको जिवन को शब्दों फिरोए ने जा सकता ऐसे सक्ष से वो सीखें और हम लोग सब आगे प्रीवार्बू में उची मुकांब पहुचेंगे और फर्मेश्र kup प्रकास जैसे डर्नन मोदी वेसरे हम पर पी चमकता है और हम लोग सारे चगत में परमेश्व का प्रकाश किये, परमेश्व का ग्यान लिए, परमेश्व की महिमा लिए, परमेश्व का महिमा मंडल करेंगे हर एक सुन्ने वाला श्रीत वे परिवासे, आमई